हेलो बच्चों, welcome back on my YouTube channel Better Explainer। और आज हम लोग सीखेंगे यहाँ पे LCM and HCF find करना, वो भी किस तरीके से, prime factorization का यूज़ करके। आज हम लोग prime factorization का यूज़ करके hcf और lcm निकालना सीखेंगे। देखो, इस जब आप lcm निकालते हो, hcf lcm निकालने के दो तरीके हैं। तो पहला तरीका हम लोग यहाँ पे सीखने वाले हैं prime factorization, यानी कि इसके अंदर हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, फैक्टराइजेशन मतलब क्या है, हमको सबसे पहले इसके फैक्टर निकालने पड़ेंगे। ठीक है, पहला काम तो समझ में आ गया, क्या निकालना है, फैक्टर निकालना है। तो चलिए सबसे पहले यही काम कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे हमारे पास एक क्वेश्चन है, LCM, find LCM and HCF 20 and 40। अब lcm और hcf हम लोग बाद में find करेंगे, पहले क्या find करना है, सबसे पहला काम क्या हमारा यहाँ पे फैक्टर find करना। अब फैक्टर कैसे निकालेंगे, फैक्टर निकालने तो आपको आते ही होंगे। देखिए किस तरीके से करेंगे। जैसे आपको क्या करना है, आपको जो दो नंबर दिए, कौन कौन से नंबर्स दिए, 20 दिया है एंड क्या दिया है 40, दोनों को लिख लेंगे। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या आता है, यहाँ पे आपको 20 के फैक्टर निकालने। अब देखो 20 के फैक्टर किस तरीके से निकालेंगे, हम 20 लिखेंगे। फैक्टर तो वैसे आपको आता होगा, prime factorization किस तरीके से करते हैं, इसी तरीके से करते हैं। ठीक है, तो 2 से डिवाइड हो जाएगा, हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, टू टेन या ट्वेंटी, और ये फिर से 2 से डिवाइड हो जाएगा, कितना आ जाएगा, टू फाइव जो टेन, और ये भी 2 से डिवाइड हो जाएगा, कितना आ जाएगा, ओ सॉरी 5 से हो जाएगा, कितना आ जाएगा यहाँ पे, 5 बचा 5। क्लियर, हमने यहाँ पे 20 के फैक्टर निकाल लिए। इसी तरीके से हमको 40 के फैक्टर भी निकालने हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे 40 के फैक्टर भी निकाल लेते हैं। ये लीजिए 40 के फैक्टर निकालते हैं। ठीक है, चलिए 40 के फैक्टर निकालते हैं। 40 के देखो किस तरीके से, दो टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर, यानी कि ट्वेंटी, टू से फिर डिवाइड हो जाएगा, कितना आ जाएगा यहाँ पे 10 आ जाएगा, फिर 2 से डिवाइड हो जाएगा, कितना आ जाएगा 5 आ जाएगा, और फिर 2 से डिवाइड हो जाएगा, 2 से तो नहीं होगा, 5 से हो जाएगा, 5 बन जा 5। ये हमने यहाँ पे दोनों को फैक्टर निकाल लिया, यानी कि हमारा पहला काम क्या हो गया यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ठीक है, पहला काम कंप्लीट कर लिया। अब देखो अगला काम क्या है, जो आपने फैक्टर निकाले हैं, जो भी आपने यहाँ पे फैक्टर निकाले, कौन कौन से निकाले हैं आपने, देखो 20 का और 40 के फैक्टर निकाले हैं, उनको आपको लिख देना है। ठीक है, तो चलिए लिखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे 20 के फैक्टर्स को लिखते हैं। 20 के फैक्टर को लिख रहा हूँ, देखो किस तरीके से। 20 में कौन कौन है, 2 2, 2 कितने टाइम है, 2 टाइम है। अब देखो ध्यान से सुनना, यहाँ पे 2 कितने बार है, 2 बार है, इसका मतलब 2 की पावर क्या लिखेंगे यहाँ पे, 2 लिखेंगे, यानी कि बार बार नहीं लिखेंगे, एक्सपोनेंट्स के रूप में लिखेंगे। ठीक है, और 5 1 टाइम है तो इंटू में क्या हो गया 5, ऐसे लिखना है, लिख लोगे। इसी तरीके से 40 को लिखेंगे। अब देखो 40 को लिखते हैं, फोर्टी। अब ये फोर्टी हो गया। अब फोर्टी में देखिए, फोर्टी में क्या है, टू कितनी बार है, टू टू टाइम है, टू कितनी बार है, देखो वन टू थ्री, टू कितनी बार है, तीन टाइम है, यानी टू की पावर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। इंटू फाइव कितनी बार है, वो एक बार है, तो फाइव हो जाएगा। क्लियर होगा। इस तरीके से लिख लेंगे। तो पहला काम समझ में आ गया क्या करना है। पहला काम है ट्वेंटी का और फोर्टी का हम लोग क्या निकालेंगे, यहाँ पे फैक्टर निकालेंगे, और जैसे आपका फैक्टर निकल गया फिर ट्वेंटी के फैक्टर्स को लिख देंगे। यहाँ पे कैसे लिखेंगे, टू दो दो बार था तो टू की पावर टू इंटू है फाइव एक बार था तो इंटू फाइव। ऐसे फोर्टी को लिखेंगे, फोर्टी के सामने टू कितनी बार है, वन टू थ्री, तो टू की पावर कितना होगा, थ्री इंटू में फाइव। ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब क्या करना है, देखो अगला जो काम है यहीं से शुरू होता है आपका hcf, यानी अब हम लोग निकालेंगे hcf. यहाँ से शुरुआत होती है hcf की। कौन कौन से नंबर्स के hcf निकाल रहे हैं, तो ट्वेंटी का निकाल रहे हैं और किसका निकाल रहे हैं, फोर्टी का निकाल रहे हैं। अब देखो बच्चों कैसे निकालेंगे। अब देखिए hcf निकालने के लिए आपको ये ट्रिक जरूर फॉलो करनी है। ये मैंने ट्रिक बना के रखी है, इसको आप लोग ध्यान से देखना, ठीक है। क्या लिखा है, जब भी hcf निकाले तो सबसे पहले आपको उन नंबर्स को लिखो, आपको उन नंबर्स को लिखना है जो दोनों में हो, यानी कि आपको कौन से वाले नंबर लिखने बेटा, कॉमन वाले लिखने हैं। यानी अभी आपने जो फैक्टर निकाले है ना उसमें कॉमन, कॉमन मतलब जो दोनों के अंदर हो। जैसे यहाँ पे देखिए आप लोग, यहाँ पे देखिए ऊपर देखिए, इसमें, इसमें देखो टू इसमें है, टू इसमें है और टू इसमें भी है, है कि नहीं। तो टू क्या हो गया, कॉमन हो गया, तो हम यहाँ पे टू को लिख लेंगे। किसको लिख लेंगे, यहाँ पे टू को लिख लेंगे। ये लो हमने क्या लिख लिया, टू को लिख लिया। पहला काम क्लियर हो गया। अब देखो फाइव इसमें भी है, फाइव इसमें भी और फाइव इसमें भी है, तो फाइव को भी लिखना पड़ेगा क्योंकि फाइव भी क्या हो गया, कॉमन हो गया, ठीक है। तो इन टू में क्या हो गया, फाइव हो गया। आगे बात समझ में। तो पहला काम क्या था हमारा, पहला काम था हमारा इसमें कॉमन ढूंढना, यानी हमने हमको उन नंबर्स को लिखना है जो कि कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कौन से नंबर्स को लिखना है जो दोनों में मिलते हो, जैसे टू इसमें है, टू इसमें तो टू को लिख लिया, फाइव इसमें, फाइव इसमें, फाइव को लिख लिया, ठीक है। अगर फाइव इसमें होता इसमें नहीं होता तो हम इसको नहीं लिखते, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, टू और फाइव हो गया। अब दूसरा काम क्या है, देखो आपने कॉमन तो लिख लिया, अब क्या करना है, देखो जो कॉमन नंबर्स निकाले हैं आपने, अब देखो सेकंड लाइन ये ये लिख लेना आप लोग इसको, ठीक है। जो कॉमन नंबर निकाले हैं उनकी सबसे छोटी पावर देखो, सबसे छोटा एक्सपोनेंट कौन सा है, छोटी पावर। जैसे दो आपने कॉमन निकाला था, दो तो ये भी है और ये भी है, ठीक है। इसकी छोटी पावर कौन सी है, ये तो टू की पावर थ्री है और ये टू की पावर टू है, तो छोटे वाली पावर को लिखेंगे तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू। तो ध्यान रखना आपको hcf में हमेशा छोटी छोटी वाली पावर लिखनी है, ठीक है। ध्यान रखना hcf में कौन सी पावर लिखोगे, छोटी वाली, ठीक है। और फाइव में तो देखो इसकी पावर भी वन है, इसकी पावर वन है, तो फाइव की पावर तो वन आएगी, यानी फाइव ही आएगा। क्लियर हो गया, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सॉल्व कर देंगे, तो कितना आंसर आ जाएगा हमारा, टू की पावर टू यानी कि फोर इंटू कितना हो जाएगा फाइव, और हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पे फोर फाइव से ट्वेंटी, यानी हमारा hcf कितना निकल के आ गया, हमारा hcf निकल के आ गया यहाँ पे ट्वेंटी, फोर्टी का hcf कितना निकल के आ गया, ट्वेंटी निकल के आ गया।
क्लियर? तो ये हमारा hcf हो गया। अब lcm कैसे निकालेंगे, ठीक है, तो देखो अब ये तो आपने hcf निकाला, lcm कैसे निकालेंगे, इसी का देखो lcm निकाल रहा हूँ, इन्हीं नंबर्स का lcm निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो lcm कैसे निकालेंगे, तो lcm के लिए फिर से आपको इन्हीं नंबर्स को लिखना है। देखो इस तरीके से, नहीं लिखना है तो मत लिखो, नहीं तो मैं एक बार लिख के बता देता हूँ आपको जिससे और क्लियर हो जाए। देखो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, ट्वेंटी को लिखेंगे तो क्या टू की पावर क्या है टू, इंटू में कितना है फाइव, और फोर्टी को लिखेंगे तो क्या हो जाएगा टू की पावर थ्री इंटू में क्या है फाइव। lcm के लिए क्या करना है बच्चों, lcm को मैं आपको कॉमन वाले को नहीं लिखना है। देखो आपको क्या करना है, उन सभी नंबर्स को लिखिए जिनसे भाग गया है, यानी कि आपको सिर्फ फैक्टर लिखनी है, कॉमन फैक्टर नहीं लिखनी है, फैक्टर, ठीक है। फैक्टर कैसे, यहां से शुरू करना, यहां से टू से डिवाइड गया, टू, टू इसका फैक्टर है ना, तो टू लिख लो। यहाँ पे कौन है फाइव, इसका फैक्टर है तो फाइव लिख लो। ये क्लियर हो गया। नीचे क्या है टू, टू इसका फैक्टर, लेकिन टू तो एक बार लिख चुके हैं, तो डबल किसी को नहीं लिखना है, एक बार ही लिखना है। यहाँ पे कितना है फाइव, फाइव भी लिख चुके हैं। समझ में आया? देखो एक बार और समझा रहा हूँ आपको, यहाँ शुरू करना है lcm में, जैसे टू है टू लिख लिया, यहाँ पे फाइव है फाइव लिख लिया, यहाँ पे टू है लेकिन टू को तो हम लिख चुके हैं तो इसीलिए नहीं लिखेंगे, यहाँ पे फाइव है फाइव को भी क्या कर चुके हैं लिख चुके हैं, इसलिए नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब ये लिख लिए, अब देखो ये तो लिख लिया, अब इन नंबर्स में lcm में बड़ी घात देखनी है, तो ध्यान रखना lcm में कैसी घात देखनी है, बड़ी पावर देखनी है। बड़ी घात मतलब क्या होता है, ग्रेटेस्ट पावर आपको देखनी है, ठीक है, ग्रेटेस्ट पावर आपको देखनी है, अदरवाइज नहीं। तो बड़ी पावर कौन सी है, देखो टू और थ्री की बड़ी पावर कौन सी है, थ्री, तो थ्री आ जाएगा। फाइव की पावर यही है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू की पावर थ्री कितना होता है एट होता है, इंटू में क्या है फाइव, तो कितना आ जाएगा यहाँ पे फोर्टी। तो lcm कितना आ गया, lcm निकल के आ गया फोर्टी। तो ये हो गया हमारा आंसर। आया समझ में किस तरीके से क्वेश्चन को करते हैं, hcf lcm निकालना आया, ठीक है। तो क्या करना है, एक और क्वेश्चन करते हैं जिससे और क्लियर हो जाए। अब देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारा, सेकंड क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे थर्टी फाइव और वन ट्वेंटी का क्या करना है, वही hcf और lcm find करना है। तो काम तो आपको वही करना है सॉल्यूशन में, क्या करना है ये तो पता ही होगा आपको, ठीक है। आपको नंबर्स को लिखना है थर्टी फाइव एंड कितना है वन ट्वेंटी, ये दोनों नंबर हमने लिख लिए। अब क्या करेंगे, सबसे पहले तो फैक्टर निकालेंगे क्योंकि prime factorization का यूज करना है। तो थर्टी फाइव लिखा और इसके फैक्टर निकाल लो। थर्टी फाइव के फैक्टर निकालने, देखो तीन से, दो से तो एक कटेगा नहीं, और ये तीन से भी नहीं कट रहा है तो फाइव से कट रहा है, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और सेवन वन जा सेवन, ये तो कट गया, ये कंप्लीट हो गया। ऐसे यहाँ पे वन ट्वेंटी को करो, अब वन ट्वेंटी के फैक्टर निकालने, देखो वन ट्वेंटी के फैक्टर निकाल रहे हैं, टू से करेंगे तो कितना आ जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व सिक्सटी, टू से करेंगे तो कितना आ जाएगा थर्टी, फिर टू से करेंगे तो टू वन जा टू और कितना फिफ्टीन, ठीक है। फिर टू से काटेंगे इसको टू से काटेंगे तो कितना आ जाएगा, टू से नहीं कटेगा थ्री से कटेगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और यहाँ पे फाइव बन जा फाइव। क्लियर हो गया। ये हमने फैक्टर निकाल लिया। अब फैक्टर निकालने के बाद इनको लिखते हैं, तो पहले क्या करेंगे, लिखेंगे थर्टी फाइव को लिख लूँ पहले, चलिए थर्टी फाइव को लिख लेते हैं सबसे पहले। थर्टी फाइव इक्वल टू कितना हो जाएगा, फाइव इंटू सेवन, ये हो गया थर्टी फाइव का, ठीक है। अब वन ट्वेंटी को लिखो, वन ट्वेंटी कैसे लिखेंगे, टू कितनी बार है देखो, one two three, two three बार है, यानी टू की पावर कितनी हो गई यहाँ पे, थ्री हो गया, इंटू लगाएंगे, ठीक है। थ्री कितनी बार है, वन बार, फाइव कितनी बार है, वन बार, लिख लिया, ठीक है। इस तरीके से लिखते हैं। अब क्या निकालेंगे यहाँ पे, यहाँ पे निकालेंगे हम लोग hcf. देखो hcf kaise निकालते हैं, hcf में कौन से नंबर लिखते हैं, hcf को मतलब होता है कॉमन वाले नंबर लिखना, सी मतलब कॉमन समझो आप तो, ठीक है। कॉमन वाले नंबर, तो कॉमन वाले नंबर कौन से हैं, देखो जो दोनों मिल रहे हैं, जो दोनों मिल रहे हैं वो कौन से हैं, देखो देखो यहाँ पे टू इसमें है लेकिन टू ऊपर नहीं है, तो टू तो नहीं है, फाइव इसमें है, देखो फाइव और फाइव, फाइव मिल गया। और बताओ और कोई नंबर है, सेवन इसमें है लेकिन नीचे नहीं है, थ्री इसमें है लेकिन ऊपर नहीं है। आगे समझ में, तो कॉमन क्या हो रहा है, सिर्फ फाइव हो रहा है, तो हमारा यहाँ पे कॉमन क्या निकल के आया, सिर्फ फाइव निकल के आया, ठीक है। इसके अलावा कोई नंबर निकल के नहीं आया। तो यहाँ पे क्या है, फाइव की छोटी पावर क्या है, फाइव, एक ही है, तो यहाँ पे lcm क्या हो गया, hcf क्या हो गया हमारा, फाइव हो गया, ठीक है। तो ये हमारे hcf का आंसर है, क्लियर। अब हमको क्या निकालना है इसी में, अब हमको इसी में निकालना है lcm, इसी में क्या निकालना है, lcm निकाले इसी का, ठीक है। तो lcm kaise निकालेंगे, देखो इसी के नीचे यहीं पे lcm निकाल रहा हूँ। lcm में क्या करते हैं, कॉमन नहीं देखते, ये देखते हैं, यहाँ शुरू करते हैं। सबसे पहले छोटा नंबर देखो इन सब में कौन सा है, टू, तो दो से भाग गया है, और किससे गया है, थ्री से भाग गया है, थ्री से डिवाइड हुआ है, और किससे हुआ है, फाइव से डिवाइड हुआ है, और किससे हुआ है, सेवन से डिवाइड हुआ है, ठीक है। यानी आपको ये देखना है कौन कौन से नंबरों से डिवाइड हुआ है और किसी को डबल नहीं लिखना है बस। अब ये लिख लिया। अब lcm में बड़ी पावर देखते हैं, hcf में हम छोटी पावर देखते हैं और lcm में बड़ी पावर। बड़ी पावर कौन सी है, टू की, टू की बड़ी पावर देखो थ्री, थ्री की पावर एक ही है, फाइव भी एक ही है और सेवन भी क्या एक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे eight into three into five into seven. अब आप क्या करेंगे, यहाँ इसका मल्टीप्लाई कर देंगे और आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लीजिए और देख लीजिए आंसर कितना आ जाएगा।
ठीक है, तो हमारा फाइनली आंसर यहाँ पे आ चुका है 840, 840 हमारे यहाँ पे क्या आया था, lcm आया था। समझ में आ गया किस तरीके से हम hcf और lcm करते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ गया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।